हेलो दोस्तों, welcome to Riha's film review. कल रात मैंने धर्मा प्रोडक्शन की फिल्म Govinda Naam Mera मूवी देखी। इसमें आपको Vicky Kaushal, kiara Advani और Bhumi Pednekar मेन लीड में दिखी हैं। अगर कास्ट की बात की जाए तो बहुत ही बेहतरीन कास्ट है, तीनों साथ में बहुत अच्छे लग रहे हैं। इसमें Vicky Kaushal गोविंदा वाघमारे का रोल प्ले कर रहे हैं जो कि कोरियोग्राफर हैं। वहीं दूसरी तरफ विकी की गर्लफ्रेंड बनी है kiara Advani, वो भी मूवी में कोरियोग्राफर बनी है और साथ में ऐसा रोल प्ले कर रही हैं जहां वो अपना फ्यूचर सिक्योर करना चाहती हैं किसी भी हालत पे। वहीं विकी की वाइफ का रोल प्ले कर रही हैं Bhumi Pednekar. वो एक ऐसी वाइफ बनी है जो कि अपने पति को जूतों के नोक पे रखती हैं, हमेशा उन पे डोमिनेट करती हैं और उनको तंग करती हैं, यहाँ तक कि उनको तलाक भी नहीं दे रही हैं। इस मूवी में शादीशुदा होने के बाद भी भूमि का एक बॉयफ्रेंड भी है। स्टोरी स्टार्ट होती है हीरो की लाइफ से, जहां वो भूमि से डिवोर्स लेना चाहते हैं और कायरा से शादी करना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ अपने कैरियर भी सेट करना चाहते हैं, क्योंकि उनकी इंडस्ट्री में बहुत कुछ ज़्यादा जान पहचान नहीं है और कोई बहुत ज़्यादा उन्हें काम दे नहीं रहा ना पूछ रहा है। इन सब बवाल के बीच वो एक मर्डर केस में भी फंस जाते हैं। आगे मूवी में ट्विस्ट बहुत अच्छे अच्छे देखने को मिलेंगे। ये एक कॉमेडी थ्रिलर फिल्म है, मगर मुझे मूवी में कॉमेडी काफ़ी कम लगी। ऐसा लगा बस मूवी में कॉमेडी कुछ जगह पे हंसी आ रही है, अदरवाइज़ नहीं। जो जगह पे हंसी आ भी रही है वो भी सपोर्टिंग कैरेक्टर्स के कारण आ रही है, ना कि लीड कैरेक्टर्स के कारण। लीड कैरेक्टर्स की कॉमेडी बहुत वीक लगी मुझे। Renuka Shahane जी ने मूवी में स्क्रीन स्पेस अच्छा लिया है। वो विकी की माँ का रोल प्ले कर रही हैं जिनको लकवा मार गया है। अगर उनकी कॉमिक टाइमिंग की बात की जाए तो बहुत अच्छी है, भले हमें पर्दे पे बहुत समय के बाद देखने को मिली है, पर उनकी कॉमिक टाइमिंग, उनकी एक्टिंग एक्सेलेंट है मूवी में। इसमें आपको Dayanand Shetty भी देखने को मिलेंगे जो कि इंस्पेक्टर जावेद का रोल प्ले कर रहे हैं। ज़्यादातर जनरल पीपल उन्हें इंस्पेक्टर दया नाम से जानते हैं सीआईडी के। आ, एक जगह यहाँ तक कि उन्होंने सीआईडी का डायलॉग भी मार, डायलॉग भी मारा है, मगर जिस हिसाब से उनका रोल प्रेजेंट किया गया है लगेगा नहीं कि हर जगह बस एक ही काम किया करते हैं। उनका स्क्रीन स्पेस और राइटिंग बहुत ही ढंग से की गई है। यहाँ तक कि मूवी की अगर राइटिंग की बात की जाए तो फर्स्ट हाफ थोड़ा है, अदरवाइज मूवी की राइटिंग भी बहुत अच्छी हुई है। Amey Wagh का रोल अच्छा है, उन्होंने विकी के दोस्त का रोल प्ले किया है। आ, कायरा मूवी में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही हैं और कुछ जगह पे तो बहुत हॉट और सेक्सी लग रही हैं। और उनका कैरेक्टर इतना अच्छा है कि कब वो साइड कैरेक्टर से मेन कैरेक्टर में आ जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा। विकी को भी वो एम्पावर कर जा रही हैं कुछ कुछ जगह पे तो। वहीं भूमि का रोल मुझे ठीक ही लगा, उनका रोल और अच्छा डायरेक्ट किया जा सकता था शशांक खैतान के द्वारा। अच्छा हाँ, इस मूवी में शशांक खैतान भी दो सीन्स में दिखाई दिए हैं एज अ बिल्डर। और साथ ही साथ इसमें एक जगह पे Ranbir Kapoor भी दिखे हैं स्पेशल अपीयरेंस में, और उनके साथ में रेफरेंस दिया गया है रणवीर सिंह का।
ये कोई तरह का हिंट भी हो सकता है, कुछ कह नहीं सकते। पर जैसे कि ये थ्रिलर फिल्म है, वो थ्रिल आपको सेकेंड हाफ में फील होगा। टू आवर इलेवन मिनट की मूवी में फर्स्ट हाफ पूरा स्टोरी बिल्डअप है। बहुत ही ज़्यादा स्लो है फर्स्ट हाफ, इतना बोरिंग है कि मैं तो सो गई थी फर्स्ट हाफ देखने के बाद। ऐसा लग रहा था एक घंटा चार घंटे के बराबर हो गया है। अगर आपकी सहन शक्ति इस इसे पार कर जाएगी तभी आप सेकेंड हाफ देख पाएंगे और उसको एंजॉय कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं। सेकेंड हाफ में बहुत अच्छे अच्छे ट्विस्ट हैं। इनफैक्ट सेकेंड हाफ कब ख़त्म हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा। लास्ट में दस मिनट पूरी स्टोरी रिवीलिंग है, मतलब आपको पूरी स्टोरी में क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, पूरा लास्ट के दस मिनट में ही समझ आएगा। तो बिना पूरी मूवी देखे आप स्टोरी समझ ही नहीं सकते हैं। स्टोरी राइटिंग अच्छी है, सेकेंड हाफ पूरा थ्रिल से भरा हुआ है। बाकी अगर एक्टर्स की बात की जाए तो बहुत अच्छे एक्टर्स हैं इसमें और एक्टिंग भी बहुत अच्छी की गई है। अ, ऐसा लगेगा ही नहीं कि Vicky first time comedy attempt ले रहे हैं। उनकी एक्टिंग ने बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया है। वहीं कायरा और भूमि ने भी अपना पार्ट बहुत अच्छा प्ले किया है। और जहाँ तक कि मूवी की बात है, आजकल जैसी ऐसी मूवीज़ आ रही हैं, सॉन्ग आ रहे हैं, अ, ये मूवी बिल्कुल आप फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हैं। कोई भी फालतू के एक्स्ट्रा बोल्ड कंटेंट नहीं है। अच्छी कॉमेडी करने की कोशिश की गई है, पर थोड़ी हंसी कम आ रही है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो मुझे ये मूवी वन टाइम वॉच है, जो जो ठीक ठाक कॉमेडी हमें दिखा रही है। वो और जो पॉइंट कट भी रहे हैं वो केवल और केवल इसके फर्स्ट हाफ के कारण कट रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट हाफ बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है। अ, मैं इस मूवी को फाइव में से थ्री स्टार दूंगी। दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके अपना प्यार दें। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.